नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel S4G Study4Goals पे मैं सुभाष वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम छाईहर कहानी संग्रह की नौवीं कहानी नावा छोट जिमीदार से संबंधित वे तमाम चीज़ें देखेंगे जो कि झारखंड सचिवालय एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा। और इसी वीडियो में आपको नावा छोट जिमीदार कहानी से संबंधित 10 महत्वपूर्ण MCQ क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि यह जो कहानी है छाईहर कहानी गोछ की नौवीं कहानी है। छाईहर कहानी गोछ के जो लेखक हैं चितरंजन महतो चित्रा है। दोस्तों, नावा छोट जमींदार से संबंधित आज की वीडियो में हम उससे संबंधित बेसिक नोट्स, समरी और MCQ क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो उस सिलसिले में सबसे पहले हम देख लेते हैं इससे संबंधित करैक्टराइजेशन यानी कि पात्र। तो दोस्तों, नावा छोट जमींदार जो कहानी है इसके मुख्यतः दो पात्र हैं। पहला पात्र है जगन्नाथ चौधरी। यह 70-80 प्लस वर्ष का बूढ़ा है, व्यक्ति है, ठीक है। इनकी जो उम्र है यह मतलब 70 से 80 वर्ष से भी प्लस दिखाई गई है कहानी में। इनका जो है समाज में काफ़ी इज्जत, प्रतिष्ठा, सम्मान, मान मर्यादा है, ठीक है। और इस कहानी को जो है जगन्नाथ चौधरी ही कह के सुनाते हैं, यानी कि आप इन्हें स्टोरी टेलर का समझ सकते हो इस कहानी का जो कहानी अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। दूसरे कैरेक्टर है बलराम सिंह। बलराम सिंह किसी थाना का दरोगा है। दरोगा इस प्रकार का है कि वह भ्रष्टाचारी है, गरीबों का शोषण करता है, सताता है और उसका जो अंत है काफ़ी दर्दनाक होता है। बीमारियों से ग्रसित परिवार के अभाव में उसकी मृत्यु हो जाती है। इस कहानी का अगर हम संदेश की बात करें तो मोटा मोटी इस कहानी का संदेश है कि हमें अच्छे कार्य करना चाहिए, क्योंकि होना एक दिन सबका हिसाब है। जिंदगी और मौत कर्मों से लिखी किताब है। जैसी करनी वैसी भरनी, जैसे आपके कर्म होंगे वैसे ही आपकी अंत होगी। इस बात को ध्यान में रखते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की यह कहानी का सार संक्षेपण। तो दोस्तों, मुख्यतः जो यह कहानी है, यह कहानी छाईहर गोछ, सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ें जान लीजिए कि यह जो कहानी है छाईहर कहानी गोछ, गोछ मतलब होता है संग्रह। इसके लेखक है चितरंजन महतो चित्रा की नौवीं कहानी है, इस पुस्तक की नौवीं कहानी है। 8 कहानियाँ आपको ऑलरेडी पढ़ा दी गई है। इसका प्लेलिस्ट आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अन्य वीडियोस के अन्य जो सीरीज है उनका भी प्लेलिस्ट आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इनमें मुख्यतः आज के प्रजातंत्र और लोकतांत्रिक व्यवस्था की तुलना जो है बीते कल की राजतंत्र एवं अंग्रेजी शासन व्यवस्था से करते हुए वर्तमान समाज में व्याप्त एवं फैली कुप्रथा और जितनी प्रकार की कुरीतियां हैं उस पर प्रकाश जो है डाला गया है। साथ ही साथ कर्मों की प्रधानता समझाई गई है और अच्छे कार्य करने के लिए जो है प्रोत्साहित किया गया है, क्योंकि इसमें दिखाया गया है कि बुरे कार्य करने वालों की अंत किस प्रकार से होती है। कहानी में मुख्यतः दो पात्र हैं जो मैंने अभी तुरंत रिसेंटली बताया। पहले पात्र है जगन्नाथ महतो और दूसरे पात्र है भ्रष्टाचारी दरोगा बलराम सिंह। इन्हीं दोनों की जो है कहनी करनी के इर्द गिर्द यह पूरी कहानी गढ़ी गई है। तो कहानी, आइए हम कहानी से संबंधित कुछ वैसे चीज़ें देखते हैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं।
दोस्तों, झारखंड के आदिवासी समाज में अखरा का काफ़ी महत्व रहा है। अगर आप अखरा से संबंधित और डिटेल जानकारी जानना चाहते हो तो झारखंड की जो बत्तीसों जनजातियों के सीरीज आ रही है उनके ऊपर, उस पर आठ दस जनजातियों पे मेरे द्वारा वीडियो आया है, उसका भी जो है प्ले लिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से पढ़ सकते हैं और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि अखरा का क्या महत्व है। हालांकि कुछ महत्व इस कहानी के माध्यम से भी समझाए गए हैं। इस कहानी में भी अखरा के कार्य एवं महत्व का जो है विस्तृत वर्णन किया गया है। इस कहानी में अखरा को चौराहे की चबूतरा के तौर पर चौक चौक जगह दर्शाया गया है। चौक जगह मीन्स होता है चौक, ठीक है, जहाँ शाम में आसपास के लोग आकर बैठते हैं, वहाँ पे अपना सुख दुख, कार्य, व्यापार, चुगली, झंझट, जितनी भी प्रकार की चीज़ें होती हैं गांव में बैठने के बावजूद वो सारी चीज़ें वहाँ पे की जाती है। लोग वहाँ पे दारू भी पीते हैं, नशेबाजी भी होती है, डींगे हाँकने का कार्य भी वहीं होता है और पूजा पर्व त्यौहार जो भी होता है उसी जगह पे संपन्न कराई जाती है। नेक्स्ट है कि इस कहानी में मुख्यतः सरकारी शोषण एवं उसके बदले तरीकों को दर्शाया गया है कि कैसे कल का राजा आज का मंत्री, कल का जमींदार आज का कलेक्टर, एसडीओ, सीओ, कर्मचारी, दरोगा, पुलिस और अंग्रेजी सरकार के चौधरी, सामंत, गंजू, महतो, ओदार, टिकैत आज के बीडीओ, पंचायत सेवक, ग्राम सेवक, सरकारी चमचा बेलचा स्वरूप ही हैं। कंपैरिजन किया गया। आप जब कहानी पढ़ोगे लाइन बाय लाइन तो समझ आएगी। बेसिकली आपको ये चीज़ें रिलेट कर लेनी है। हालांकि मैंने क्वेश्चन में भी इन चीज़ों को जो है डील कर दिया है। जगन्नाथ चौधरी बतलाते हैं कि कैसे राजा के समय में जरूरत जरूरत या जी हजूरी या सलामी के बेसिस पे गैर मजरुआ, वकास्त और जिरात ज़मीनों की बंदोबस्ती हो जाया करती थी और आज वही कार्य कितना जटिलता और बड़े कीमतों, समझौतों एवं शर्तों के साथ एसडीओ, सीओ कर्मचारी की मदद से पनाह पा रहे हैं। ठीक है, यह भी एक चीज़ दर्शाया गया है कि ज़मीनों की जो हेर फेर होती है या फिर पहले के ज़माना में जो होती थी ज़मीनें जो थी जी हजूरी या सलाम, मतलब लोगों की मतलब जो था ना कि और रिस्पेक्ट करना, उस प्रकार की चीज़ें या ज़रूरत के बेसिस पे जो है ज़मीनें उनको दे दी जाती थी। परंतु आज जो है इसका स्वरूप भी बदल गया, लेने वाले का भी जो है मकसद बदल गया और देने वाले के भी जटिलता बदल गई है। तो इसके बीच भ्रष्टाचार घुस गया है, क्योंकि कोई भी गलत काम मतलब नियमों के इर्द गिर्द अपना रास्ता ढूंढ लेती है। कहानी में जगन्नाथ चौधरी जी नामक बूढ़े पात्र ने एक बलराम सिंह नामक पात्र का जिक्र किया है जो थाना का दरोगा है, भ्रष्ट है, गरीबों को सताता है, मारता पीटता है, घूस लेता है, डराता धमकाता है, गलियाता है एवं दोहरा न्याय व्यवस्था जो है पूरे मतलब सक्रिय तरीके से अपने थाने में चला रहा है। और उसका जो संपर्क है बड़े छोटे सभी चोरों से, डकैतों सहित व्यापारी, धंधेबाज एवं बड़े सेठों से है। वह बिल्डिंग बना चुका है, कार खरीद चुका है, ठीक है, अपना लाइफ में काफ़ी कुछ कर चुका है और आ, मतलब उसका जो उस एरिया में काफ़ी दबदबा है और वह दबदबा वाला व्यक्ति के रूप में प्रसिद्ध हो चुका है। उस एरिया में लोग उससे डरते हैं, परंतु जीवन के अंतिम समय में वह बहुत लाचारी से गुजरता है। उसके मतलब जो बेटे बहू होते हैं वह कार दुर्घटना में मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं और उसे पूरे शरीर में घाव घोस हो जाता है और शरीर में पानी चढ़ जाता है। आगे है कि जब बलराम सिंह दारोगा मरता है, जब यह जो भ्रष्टाचारी दारोगा है निर्दयी, या जब मृत्यु को प्राप्त होता है अंत समय में बीमारियों के साथ, तो उस समय उसके अपने कोई भी अग्नि देने तक के लिए उसके पास नहीं होते, क्योंकि सब पहले ही एक्सीडेंट में मर चुके हैं। तथा उसके हराम की कमाई, घूस पेंच, लूट खसोट, चोरी चमारी के पैसे से खूब मौज मस्ती की बलराम दरोगा की पत्नी अब अपने बीते दिनों के ऐश मौज को याद करके जो है रोती है। यह मोटा मोटी कहानी था। कहानी का सार संक्षेपण मैंने आपको समझाने की कोशिश की। अब आइए हम देखते हैं कि इस कहानी से क्या प्रश्न बन सकते हैं या क्या आपको पूछी जाने की संभावना एग्जामिनेशन में। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो आप Instagram या Twitter पे मुझे सुभाष वर्मा लेम यूज़र नेम के माध्यम से सर्च करके हमारे साथ जुड़ सकते हो। Twitter पे मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ, Twitter मुझे काफ़ी पसंद है, ठीक है, न्यूज़ बेसिस पे। हाँ, तो चलिए इसका हम प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। तो छाईहर कहानी संग्रह नौवीं कहानी नावा छोट जिमीदार से जो बनने वाले कुछ MCQ हैं उसमें पहले स्थान पे है नावा छोट जिमीदार कहानी के लेखक के लागथिन। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, किसी भी कहानी का नाम देकर कि इसके लेखक कौन है या किस आ, कहानी गोष्ठ से लिया गया है, किस पुस्तक से लिया गया है, इस प्रकार से पूछा जा सकता है, या फिर उसके लेखक क्या आपसे पूछा जा सकता है। ऑप्शन है doctor Vinod Kumar, doctor B N Ohdar, Chittaranjan Mahato Chitra और श्रीनिवास पांडे। ये चारों लेखकों के द्वारा लिखी गई पुस्तक जो है JSSC CGL के खोरठा सिलेबस में है, तो आप कंफ्यूज कर सकते हो। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Chittaranjan Mahato Chitra. ठीक है, इसको आपको याद करके रखना है। अगर आप जानते हो कि विनोद कुमार सर के द्वारा कौन सी पुस्तक है, बी एन ओहदार के द्वारा कौन सी पुस्तक है और श्रीनिवास पांडु के पांडे के द्वारा कौन कौन सी पुस्तक है जो कि JSSC CGL Khortha के सिलेबस में पढ़नी है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमारे मित्रों के साथ साझा कर सकते हो। दूसरा प्रश्न है कि नावा छोट जिमीदार कहानी के कहानी में आजक सरकारी शासन के केकर से तुलना करल गेल है? मौर्यकालीन शासन से, अंग्रेजी शासन से, मुगलिया शासन से या जमींदारी शासन से? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजी शासन से कंपेयर किया गया। कहीं कहीं राजतंत्र भी बताया गया क्योंकि राजा को मंत्री से कंपेयर किया गया। इन सब बातों को ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है कि नावा छोट जिमीदार कहानी पात्र लागथी। कुछ पात्र दे दिए जाएंगे आपको, पूछे जाएंगे कि कोई पार्टिकुलर कहानी से संबंधित आपको पूछा जाएगा कि मतलब इसके पात्र क्या हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि जगन्नाथ चौधरी, बलराम सिंह, ए बी दुयो या दामोदर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जगन्नाथ चौधरी और बलराम सिंह जो नावा छोट जिमीदार कहानी के पात्र है। दामोदर किस कहानी का पात्र है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, ठीक है, क्योंकि यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पात्र रहा है किसी कहानी का।
और इसका भी संबंध दारोगा से है। नेक्स्ट चौथा प्रश्न है कि जगन्नाथ चौधरी कर की उम्र हलै। जगन्नाथ चौधरी जो बूढ़े व्यक्ति थे, समाज में मान मर्यादा इज्जत प्रतिष्ठा था उनका, उनका उम्र क्या था जिन्होंने कहानी लोगों को, युवाओं को, बच्चों को सुनाया था। यह कहानी जगह मतलब बलराम सिंह की कहानी, ठीक है। तो 18 से 25 बछर के बीच था, 40 से 50, 60 70 या सत्तर से 80 बछर से भी ऊपर था। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। 70-80 मतलब सालों से, बछर मीन्स होता है वर्ष, इससे भी ज़्यादा उनका जो है उम्र दर्शाया गया है कहानी में। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न है सही मिलान की, इसको मैंने डायरेक्टली मिलान करके ही आपके समक्ष प्रेजेंट कर दिया है। तो राजा को मंत्री से कंपेयर किया गया कहानी में, जमींदार को डीसी कलेक्टर से, अत्याचारी दरोगा बलराम सिंह और नावा छोट जिमीदार छाईहर कहानी गोछ की एक कहानी है, ठीक है। नेक्स्ट छठा प्रश्न है कि अंग्रेज कर चमचा और बेलचा के हला, इस कहानी के अकॉर्डिंग, ठीक है, नावा छोट जिमीदार कहानी के अकॉर्डिंग। तो चौधरी और सामंत, गंजू और महतो, ओहदार और टिकैत या सभी। तो इसका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी, सभी को जो है अंग्रेजों का चमचा बेलचा दर्शाया गया इस कहानी में। नेक्स्ट सातवां प्रश्न है कि एखन कर सरकार कर चमचा बेलचा के लागत। अब इस वक्त जो सरकार है उस सरकारी व्यवस्था में अभी के जो है चमचा बेलचा किन्हें कहा गया है इस कहानी के माध्यम से। तो बीडीओ को, पंचायत सेवक को या ग्राम सेवक को या इनमें से सभी। तो इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है। ध्यान देना है कि इस कहानी के अकॉर्डिंग है, ठीक है। आप किसी बीडीओ, पंचायत सेवक, डीसी, कलेक्टर को जाके चमचा बेलचा नहीं बोल दीजिएगा। काफ़ी मेहनत मजदूरी के बाद यह चीज़ें जो है यह ओहदा प्राप्त हो पाता है। हालांकि सभी लोग बलराम सिंह के जैसे नहीं होते हैं, तो इस बात का भी ध्यान रख के चलना है। नेक्स्ट आठवां प्रश्न है कि एखन कर शोषण की कहा है। इस वक्त का जो शोषण है, इस समय का शोषण है अभी के सरकारी व्यवस्था में, उसे क्या कहा जाता है कहानी के अकॉर्डिंग, मतलब नावा छोट जिमीदार कहानी के अकॉर्डिंग। तो जुर्माना कहा जाता है, दंड कहा जाता है, ए और बी दुइयो या जुल्म। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी सी दोनों। जुर्माना और दंड के माध्यम से इस वक्त जो है शोषण किया जाता है गरीबों पे, पहले के ज़माने में उसे जुल्म कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट नौवां प्रश्न है कि अत्याचारी दरोगा के बेटा पुतोह कैसे मोरल रहथिन। अत्याचारी जो दरोगा था बलराम सिंह, उसके बेटे और बहू की मृत्यु कैसे हुई थी? तो कार गाड़ी एक्सीडेंट में हो गई थी, दंगे में मारे गए थे, कैंसर बीमारी से मारे गए या नक्सली हमले में मारे गए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, कार गाड़ी एक्सीडेंट में वे लोग मारे गए। नेक्स्ट 10वां प्रश्न है कि अंत बेरा बलराम सिंह दरोगा के की भेल रहे, मतलब अंतिम समय में मतलब बलराम सिंह जो दरोगा था उसके साथ क्या घटनाएं हुई, किस प्रकार उसका जीवन था। तो हाथे गोड़े घाव गोस होल रहे, पूरा उसके हाथ और पैर में जो है, गोड़ मीन्स पैर होता है, हाथ मीन्स हाथ ही होता है, में गोटे मीन्स पूरे में मतलब घाव गोस में मतलब घाव मतलब हो गया था, ठीक है, घाव वगैरह हो गए थे। और गोटे शरीर होकर पानी चढ़ गए रहे, यह भी बात सही है, पूरा शरीर में पानी चढ़ गया था। ये और भी दुइयो या दरोगा से डीएसपी बनावल गेल रहे। तो इस बात की पुष्टि तो कहानी में नहीं है, लेकिन ये दोनों बात सही है कहानी अकॉर्डिंग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए और बी दुइयो।
नेक्स्ट दोस्तों, यह तो आपको 10 मुख्यतः प्रश्न बता दिए गए नावा छोट जमींदार कहानी से। अगर इस कहानी से कोई भी प्रश्न आता है तो इन्हीं दसों में से कोई एक प्रश्न आएगा जो, या फिर जो मैंने समरी बताई है उसका कोई निचोड़ आ सकता है। हालांकि अगर क्वेश्चन मतलब किसी भी प्रकार से आएंगे तो आप इस वीडियो को देखने के बाद उसे डील करने को सक्षम हो, ऐसा मुझे लगता है। आज का क्वेश्चन ऑफ the day है, आज मैंने क्वेश्चन ऑफ the day भी रखा है जिसका उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देनी है। तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ the day है, क्वेश्चन ऑफ द वीडियो भी मान सकते हैं आप, कि गाँवे के कोने ठावे लोग बैठ के गाँव की समस्या के ऊपर चर्चा करो हलथिन। मतलब गांव के किस स्थान पे जो है गांव के लोग बैठ के गांव का समस्या के ऊपर चर्चा करते थे। तो जमींदार के दरबार में करते थे, जगन्नाथ चौधरी के घर पे करते थे, महतो का बरामदा में करते थे, या गाँव के अखरा में करते थे। आपके पास चार ऑप्शन है, चारों में से एक सही ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करनी है। नेक्स्ट दोस्तों, आप जब, आपको जब इस वीडियो का पीडीएफ मिलेगा या हार्ड कॉपी मिलेगा तो आपको इस प्रकार के बॉक्स मिलेगा। या इसलिए खाली छोड़ी होती है कि किसी भी प्रकार के जो भी हमारे मित्र, हमारे S4G परिवार के साथ जुड़े लोग हैं, अगर वे इस कहानी से संबंधित कोई अन्य चीज़ें लेकर आते हैं कमेंट सेक्शन के माध्यम से या WhatsApp मैसेज के जरिए, तो उसको इस बॉक्स में ऐड कर दिया जाएगा। हालांकि मैंने सब कुछ पहले ही ऑलरेडी आपको बता रखा है। नेक्स्ट है कि अगर आप इस प्रकार से JSSC CGL के सिलेबस में जो भी खोरठा सिलेबस के अकॉर्डिंग पुस्तक के कहानियाँ या अन्य चीज़ें पढ़नी है, उससे संबंधित एक कंप्लीट जो है JSSC CGL का भी और उत्पाद सिपाही का भी खोरठा कोर्स हमारे S4G Study4Goals के एंड्रॉयड ऐप पे अवेलेबल है, जो कि आपको गूगल प्ले, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। ठीक है, ऐप को डाउनलोड करके इन सारे चीज़ों का आप लाभ ले सकते हैं। YouTube और Telegram पे हमारा चैनल S4G Study4Goals के नाम से अवेलेबल है। Telegram पे दोस्तों आगे मतलब आगे चल के मैं बताऊंगा कि Telegram पे आपको क्या दिया जाता है। उससे पहले मैं बता दूं कि जो कोर्स अवेलेबल है खोरठा के लिए, JSSC CGL के लिए, उसमें आपको जो है complete video lecture, chapter wise sectional test, hand written PDF notes, previous year के question, full length Khortha test, doubt clearance के लिए WhatsApp ग्रुप की भी सुविधा आपको दी जाएगी। ये सब कुछ नए सिलेबस पे बेस्ड होगा। 499 रुपया इसका प्राइस है फिलहाल। रंजीत सर के देख रेख में हमारे ऐप पे अवेलेबल है। आगे मैं बता दूं कि हमारा जो Telegram चैनल है, हालांकि हमारे दो तीन Telegram चैनल हैं, नागपुरी के अलग, खोरठा के अलग और जो ऑल ओवर जो होते हैं उसके अलग। ठीक है, तो मेन चैनल जो हमारा S4G Study4Goals का, वहाँ पे भी, और जो खोरठा नागपुरी के पार्टिकुलर चैनल्स हैं S4G Study4Goals के, वहाँ पे भी डेली शाम 4 बजे जो है झारखंड जीके का क्विज आता है, 6 बजे जेटेट से संबंधित क्विज आते हैं, जेटेट और सीटेट से संबंधित, 7 बजे नागपुरी और 8 बजे खोरठा। यह काफ़ी बेनिफिशियल होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है टेस्ट के माध्यम, माध्यम से, क्विज के माध्यम से आप लोगों के साथ साझा की जा जाती है। आप इसमें पार्टिसिपेट करके अपनी तैयारी को भी आंक सकते हो। तो हमारे Telegram जो चैनल्स हैं उसके साथ ज़रूर जुड़ें। उसके बाद जो दोस्तों है कि अन्य चीज़ें जो है, जो भी मतलब Study4Goals परिवार आपको प्रोवाइड करवा रहा है, वो या तो आपको Telegram पे मिल जाएगी या फिर हमारे ऐप पे मिल जाएगी, तो ऐप आप डाउनलोड कर लो। बाद बाकी वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक कर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और आने वाले जो वीडियो हैं इस सीरीज़ में, हालांकि नौ वीडियो आ चुके हैं, एक और वीडियो आएगा लास्ट का, देवता के खाए गए डाकिन, तो उस पर जो लेक्चर आएगा इन सब चीज़ों को, या अन्य जो वीडियोज़ आती है झारखंड करंट अफेयर की, या फिर झारखंड जीके की, कंप्यूटर की और अन्य नागपुरी या अन्य जो भी मिसलेनियस चीज़ें आती हैं, उन सब चीज़ों को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। और आप जानना चाहते हैं कि मेनली मेरे द्वारा क्या-क्या प्रोवाइड करवाया गया या करवाया जा रहा है, तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन विजिट करिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे प्लेलिस्ट मिल जाएंगे मेरे द्वारा ली गई सीरीज और वीडियोज़ का। उन सब चीज़ों को देख के आप उनका लाभ ले सकते हैं। तो जय हिंद, जोहार झारखंड, जय भारत।